Hello students, welcome to knowledge etude maths. आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं class tenth RS Aggarwal new edition chapter three pair of linear equations in two variables exercise three A से क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन फिफ्टीन में कह रहा है solve the given equations graphically and find the vertices and the area of the triangle formed by these lines and the x axis. X minus two y plus two is equal to zero and two x plus y minus six is equal to zero. So question में आपको दो इक्वेशंस दिए हैं, आपको ग्राफिकली ये सॉल्व करना है कि इनके वर्टिसेस कितने होंगे और ट्राइंगल बनाना है, ट्राइंगल के वर्टिसेस फाइंड करने होंगे और साथ ही साथ आपको एरिया फाइंड करना होगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले x minus two y plus two is equal to zero एक इक्वेशन ये दी है और x plus y minus six is equal to zero तो ये इक्वेशन दी है two x plus y minus six six is equal to zero. तो दोनों इक्वेशंस के आपको सबसे पहले क्वाड्रेंट्स फाइंड करने होंगे। तो यहाँ पर हम इसमें क्वाड्रेंट्स फाइंड करने के लिए y को एक साइड कर लेते हैं, x को एक साइड कर लेते हैं। सो यहाँ पर टू वाई को इधर कर दिया हमने, तो ये हो गया आपका x प्लस टू यानी y is equal to x plus two upon two हो गया। सो हम x की वैल्यू रखते जाएंगे और y की वैल्यू मिलती जाएगी, क्योंकि यहाँ पर आपकी x की वैल्यू पर ही y की वैल्यू डिपेंडेंट हो रही है। तो अब हम यहाँ पर x की वैल्यू अगर ज़ीरो रख दें तो y की वैल्यू मिलेगी हमें टू अपॉन टू यानी वन मिलेगी, क्योंकि zero plus two upon two ही हो जाएगा। सो ये अब x की वैल्यू ज़ीरो रखने पर y की वैल्यू वन मिल रही है। तो अब मैं अगर x की वैल्यू यहाँ पे माइनस टू रख रही हूँ तो y की वैल्यू मुझे minus two plus two upon two यानी zero upon two is equal to zero मिल रही है। सो x की वैल्यू टू रखने पर y की वैल्यू ज़ीरो मिल रही है। अब हम यहाँ पे x की वैल्यू क्या रखें, तो अगर हम यहाँ पर x की वैल्यू प्लस टू रख देते हैं सो y की वैल्यू मिलेगी आपको two plus two upon two यानी four upon two is equal to two मिलेगी। सो x की वैल्यू टू रखने पर y की वैल्यू भी टू मिल रही है। सो आपके क्वाड्रेंट्स क्या क्या आ गए हैं, zero comma one, minus two comma zero और टू कॉमा टू। तो आपके ये क्वाड्रेंट्स आ गए। अब इसके बाद आपको इस वाले इक्वेशन के क्वाड्रेंट्स फाइंड करने हैं। So y is equal to हो जाएगा x माइनस में टू एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आपकी x की वैल्यू रखेंगे और y की वैल्यू आपको ऑब्टेन होगी। सो x की वैल्यू रखते जाएंगे, y की वैल्यू मिलते जाएगी यहाँ पे। तो हम x की वैल्यू अगर ज़ीरो रख दें तो y की वैल्यू हमें सीधी यहाँ पे सिक्स मिल जाएगी। सो x की वैल्यू ज़ीरो रखने पर y की वैल्यू सिक्स मिल गई, क्योंकि यहाँ पे माइनस टू इंटू ज़ीरो रखेंगे तो सिक्स आएगा। सो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, x की वैल्यू यहाँ पे थ्री रख देते हैं। सो y की value x minus two into three, x minus six is equal to zero, यहाँ six minus six is equal to zero मिल रहा है, यानी x की वैल्यू थ्री रखने पर y की वैल्यू ज़ीरो मिल रही है। अब हम इसे इतना फास्ट कैसे कर ले रहे हैं, बिकॉज हमें यहाँ पे ये दिखते जा रहा है कि क्वेश्चन, ये तो बहुत ईजी इक्वेशंस थे आपके, इसीलिए बहुत आसानी से समझ में आ रहा है। सो टफ भी होगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है। आप ऐसी वैल्यूज़ रखते जाइए जिससे आपको ज़ीरो वन माइनस वगैरह की वैल्यूज़ मिलते जाए, जिससे आपको ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना आसान हो जाए। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, x की वैल्यू यहाँ पर हम रख लेते हैं टू रख लेते हैं। सो एक्स की वैल्यू टू रख लेंगे तो y की value minus six two into two x minus four यानी टू मिल रही है। एक्स की वैल्यू टू रखने पर y की वैल्यू टू मिल रही है। तो यहाँ पे zero comma six three comma zero और टू कॉमा टू क्वाड्रेंट्स मिल गए हमको। तो अब इसे हम ग्राफ पेपर पे प्लॉट कर लेते हैं। सो स्टूडेंट्स आपके यहाँ पे equation x minus two y plus two is equal to zero है, जिसके क्वाड्रेंट्स आपको मिले हैं zero comma one minus two comma zero two comma two. और दूसरा आपका इक्वेशन है x two x plus y minus six is equal to zero, जिसके क्वाड्रेंट मिले हैं zero comma six, three comma zero और टू कॉमा टू है। सो हम यहाँ पर ग्राफ बनाएंगे तो हम देख रहे हैं कि y की मैक्सिमम वैल्यू सिक्स तक गई है और x की वैल्यू आपकी थ्री तक गई है। तो यहाँ पर हमें वाई एक्सेस बनाना होगा और एक्स एक्सेस बनाना होगा। तो ये हो जाएगा आपका y की वैल्यू के लिए, यहाँ पर ले लेते हैं आपका वन, ये हो गया y, one two three four five six, यानी यहाँ से हमें लाइन खींचनी होगी y के लिए, सो सॉरी एक्स एक्सेस के लिए। सो यहाँ से हमारा एक्स एक्सेस हो जाएगा। आप एक दो वैल्यू ज़्यादा भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ज़्यादा ले लेंगे तो ठीक है, लेकिन आप बहुत ज़्यादा ले लेंगे तो आपको थोड़ा सा ऑड सा दिखने लगेगा। सो ये हो जाएगा आपका वाई डैश, ये हो गया आपका एक्स और ये हो गया आपका एक्स डैश। तो ये हो गया आपका one two three four five six, minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus one minus two minus three. So points तो हमने यहाँ बना लिए। अब हम क्या करते हैं, मतलब पॉइंट्स यहाँ बना लेते हैं zero comma one. So x की वैल्यू ज़ीरो है, वाई की वैल्यू वन है, आ, ये हो गया आपका ज़ीरो कॉमा वन, सी हो गया ज़ीरो कॉमा वन। फिर माइनस टू कॉमा ज़ीरो है, एक्स की वैल्यू आपकी क्या है, माइनस टू है और वाई की वैल्यू ज़ीरो है। सो ये हो जाएगा आपका माइनस टू कॉमा ज़ीरो। फिर उसके बाद टू कॉमा टू है, एक्स की वैल्यू टू है और वाई की वैल्यू भी टू है, तो ये वाला पॉइंट हो गया आपका टू कॉमा टू। फिर यहाँ से ज़ीरो कॉमा सिक्स है, तो एक्स की वैल्यू ज़ीरो है और वाई की वैल्यू सिक्स है, सो ज़ीरो कॉमा सिक्स तो आपका ये हो जाएगा। फिर उसके बाद थ्री कॉमा ज़ीरो है, एक्स की वैल्यू थ्री है और वाई की वैल्यू ज़ीरो है, सो थ्री कॉमा ज़ीरो आपका ये हो गया। फिर उसके बाद टू कॉमा टू आपका ये पॉइंट हो गया। तो दोनों ही हम यहाँ पर इसको जो है ज्वाइन कर लेते हैं लाइंस को हमारे। एक हमारी ये वाली लाइन हो गई जो है equation x minus two y plus two is equal to zero के लिए है, और दूसरी हमारी ये वाली लाइन हो जाएगी सो ये हो गई हमारी two x plus y minus six is equal to zero के लिए। तो अब हमारे यहाँ पे ट्राइंगल बनाना है एक्स एक्सिस पर। तो ये है आपकी एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस पर ट्राइंगल कौन सा बन रहा है आपका? ये वाला आपका ट्राइंगल बन रहा है। सो आपका ये जो है ये हो गया आपका एक्स एक्सिस पर ट्राइंगल। इसके बाद आपको क्वेश्चन में कहा गया है कि इसके वर्टिसेस फाइंड कर लेते हैं। तो ये ट्राइंगल ए बी सी है, इसके वर्टिसेस फाइंड करने हैं। सो यहाँ पर आपके ट्राइंगल ए बी सी के वर्टिसेस ए पॉइंट पे कितना है आपका? टू कॉमा टू है। बी का वर्टिसेस आपका आ रहा है माइनस में two comma zero, minus two comma zero. C के वर्टिसेस आपके आ रहे हैं थ्री कॉमा ज़ीरो। तो इस तरह से हमें एरिया फाइंड करना है। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल यहाँ लिख लेती हूँ मैं, area of triangle A B C is equal to one by two into base into height. So ये हो गया one by two into base कितना है क्वेश्चन में, आप ये बताइए जल्दी से कमेंट करके या फिर आप अपने मन में गेस करके, और हाइट कितना है ये बताइए। तो यहाँ हम देख रहे हैं बेस कितना आपका one two three four five. So base आपका हो गया फाइव यूनिट और हाइट कितनी है आपकी? सो हाइट आपकी मैक्सिमम यही वाली गई है ना, ये वाली, ये वाली आपकी हाइट मैक्सिमम है, तो वन और टू। सो यहाँ पे हाइट के लिए आपका टू यूनिट ही तो गया है, तो यानी आपका इसमें हो जाएगा बेस इंटू हाइट। बेस आपका फाइव है और हाइट आपकी टू है, सो टू से टू कैंसिल हो गया, सो फाइव स्क्वायर यूनिट। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। ये हमने फिफ्टीन के लिए ग्राफ बनाया। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। सो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.